Hello friends, this is Zulfikar Ali from Brain Bench Spoken English and Personality Development Institute. आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस को बहुत प्यार दिया। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा वीडियो लेके आया हूँ। जैसा कि मुझे पता है कि बहुत सारे लोग हैं जिनको टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन में प्रॉब्लम होती है। एक नॉर्मल इंग्लिश बोल लेते हैं, लेकिन जब टेलीफोन या फ़ोन पे जब बातचीत करते हैं तो उस समय हमारे पास में अच्छी फ्रेज नहीं होती हैं। आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी फ्रेजेस लेके आया हूं जिससे आप अपनी लैंग्वेज को चार चांद लगा सकते हैं। जब हम टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन करते हैं तो बहुत बार हमारे हम हमारे सामने प्रॉब्लम्स आती हैं। जैसे वो प्रॉब्लम हो सकती है पुअर फ़ोन नेटवर्क को लेकर, वो प्रॉब्लम हो सकती है लो बैटरी को लेकर, वो प्रॉब्लम हो सकती है बिजी हैं उसको लेकर भी हो सकती है। सपोज यू आर बिजी, तो आप किस प्रकार से आप लोगों को बताएंगे that I am busy, I can not talk to you right now. तो इसके लिए कौन-कौन सी फ्रेज है वो आप यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब नेटवर्क कमज़ोर हो, जब नेटवर्क प्रॉब्लम हो और किसी की आवाज़ नहीं आ रही है तो आप कह सकते हैं sorry, I am sorry, I can't hear you. आप कह सकते हैं माफ़ी चाहता हूं, आई कांट हियर यू। आप इस फ्रेज का यूज़ कर सकते हैं। अगर इससे थोड़ा और अच्छा बोलना हो तो आप कह सकते हैं I am sorry, your voice is breaking. क्या कहेंगे? I am sorry, your voice is breaking. या फिर आप कह सकते हैं I am sorry, you are breaking. आपने वॉइस को स्किप कर दिया और आप डायरेक्ट भी कह सकते हैं योर यू आर ब्रेकिंग। अगर इससे भी और अच्छा बोलना है और किसी की आवाज़ रुक रुक कर आ रही है तो आप कह सकते हैं I am sorry, your voice is coming intermittently. Your voice is coming intermittently. आपकी आवाज़ है वो रुक रुक कर आ रही है। इससे भी और बेहतर बोलना हो तो आप कह सकते हैं I am sorry, your voice is jarring. बहुत अच्छा शब्द है I am sorry, your voice is jarring. इससे भी बेहतर आपको बोलना हो तो आप कह सकते हैं I am sorry, your voice is echoing. कई बार दो दो आवाज आती हैं, इको करता है, तो आप कह सकते हैं I am sorry, your voice is echoing. इससे भी बेहतर बोलना हो तो आप कह सकते हैं आई कैन हियर, मैं सुन तो सकता हूं आपको, I can hear but in बिट्स एंड पीसेस, मैं टुकड़ों में कई बार एक शब्द आता है, थोड़ी देर बाद में दूसरा आता है, जब कन्वर्सेशन कर, चलता रहता है तो उसके बीच में एक एक दो दो शब्द आपको सुनाई पड़ते हैं। तो आप कह सकते हैं I can hear but in bits and pieces, मैं बिट्स एंड पीसेस में आपको सुन सकता हूं। इसके अलावा भी आप कह सकते हैं I can hear, I can hear you on and off, रुक रुक कर आपकी आवाज़ आ रही है, तो आप इस प्रकार से आप बोल सकते हैं जब नेटवर्क प्रॉब्लम हो। जब किसी को पूछना हो कि क्या मेरी आवाज़ है सही आ रही है, तो आप किस प्रकार से पूछेंगे, कैसी अच्छी अच्छी फ्रेज हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए सीखते हैं। आप कह सकते हैं, आप जिससे बात कर रहे हैं उनसे पूछ सकते हैं, can you hear me loud and clear, क्या आप मुझे सही और क्लियर सुन पा रहे हैं? आप इसे और अच्छा बोलना हो तो आप कह सकते हैं am I audible to you, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? आप सपोज लोगों को एड्रेस कर रहे हैं, आप पोडियम पर बोल रहे हैं, स्टेज पर बोल रहे हैं, माइक पर बोल रहे हैं, आपके सामने ऑडियंस बैठी हुई है, तो सबसे पहला आप यही सेंटेंस बोल सकते हैं, am I audible to you. वहां पे भी ये बहुत अच्छा काम आएगा कि क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं। आप कह सकते हैं इज माई वॉइस ऑडिबल, क्या मेरी वॉइस है वो ऑडिबल है। इससे अच्छी और और भी फ्रेज आप यूज कर सकते हैं। आप पूछ सकते हैं am I audible because I am out on the road, am, am I audible, am I audible because I am out on the road. कई बार आप बाहर होते हैं और बातचीत करते हैं, शोरगुल वहाँ ज़्यादा होता है, आप बाजार में होते हैं, तो आप पूछ सकते हैं कि am I audible because I am out on the road, मैं रोड पे हूँ, बाहर हूँ, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? आप पूछ सकते हैं इज माई वॉइस लो, क्या मेरी आवाज़ है वो आ रही है, लो तो नहीं है, धीमी तो नहीं है। आप पूछ सकते हैं is my voice clear enough, क्या मेरी आवाज़ है वो क्लियर इनफ है, क्या आप मुझे आराम से सुन पा रहे हैं? अगर सामने वाले को आपको कहना है कि मैं आपको क्लियरली सुन पा रहा हूं, तो आप यस बोल के और इसी सेंटेंस को रिपीट कर सकते हैं, yes I can hear you clear enough. या फिर अगर नहीं सुन पा रहे हैं अच्छे से तो आप कह सकते हैं I am barely managing to hear you, I am barely managing to hear you. अगर आपके मोबाइल की बैटरी लो है और आपको किसी को बताना है, बातचीत आप नहीं कर सकते, तो किस प्रकार से किन फ्रेज के साथ में आप इन चीज़ों को कम्युनिकेट कर सकते हैं। आप कह सकते हैं can I call you after charging my mobile, क्या कह सकते हैं? Can I call you after charging my mobile? या फिर आप कह सकते हैं hey you have to be quick because my battery is about to die. आप कह सकते हैं आपको थोड़ा जल्दी बोलना पड़ेगा क्योंकि मैं, मेरी जो मोबाइल की बैटरी है वो ख़त्म होने ही वाली है। आप कह सकते हैं my battery is about to drain, could you please text me if it is not important. आप कह सकते हैं may I repeat it again, okay, my battery is about to drain, could you please text me if it is not that much important. अगर आपको कहना है कि मेरी मोबाइल की बैटरी है वो ख़त्म होने ही वाली है, अगर आपका कॉन्वर्सेशन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो क्या आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं? इसके अलावा भी आप कह सकते हैं कि before we start, before we start our conversation I might lose you because I am on 3% battery. आप कह सकते हैं कि हम बातचीत करने से पहले हो सकता है वो फ़ोन है वो डिस्कनेक्ट हो जाए क्योंकि मेरे मोबाइल में बैटरी है केवल 3% है। कई बार क्या होता है, आप बातचीत करते रहते हैं और बीच में ही फ़ोन डिस्कनेक्ट हो जाता है। आप ये सोचते हैं कि सामने वाले ने फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया, तो आप पहले ही इस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं कि आप इंग्लिश में कह सकते हैं before we start speaking, before we start our conversation, let me clear one thing that I might lose you because I am on 3% battery. आप इस प्रकार से अपने मैसेज को कम्युनिकेट कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन है उसके लिए जो हम अच्छी अच्छी फ्रेज इस्तेमाल करते हैं वो मैं आपके लिए लेके आया था। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपको अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for your support.